आम आदमी पार्टी के लिए कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। पार्टी के नेता एक एक कर सलाखों के पीछे जा रहे हैं और अब तो पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal भी ईडी के रडार पर हैं और वो कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। ऐसा आम आदमी पार्टी के नेताओं का ही कहना है। आम आदमी पार्टी के नेता और Kejriwal ईडी और सीबीआई की कार्रवाई को BJP द्वारा बदले की भावना से की जा रही कार्रवाई बता रहे हैं और अपने आप को कट्टर ईमानदार कह रहे हैं। लेकिन एक बार फिर आपकी कट्टर ईमानदारी की हवा कोर्ट ने निकाल दी है। एक बार फिर कोर्ट ने अपने फैसले से Kejriwal को बोलने लायक भी नहीं छोड़ा है। दिल्ली के कथित शराब घोटाले मामले में Sanjay Singh और Manish Sisodia जेल की सजा काट रहे हैं। Kejriwal साहब का वित्तीय सलाहकार कहा जाता है Sanjay Singh को, जैसा आरोप महाठग सुकेश ने लगाया था। सुकेश ने अपने बयान में कहा था कि Sanjay Singh Arvind Kejriwal के लिए उगाही करते थे। आम आदमी पार्टी लंबे चौड़े दावे करती थी, जी हम सत्ता में आएंगे तो राजनीति से भ्रष्टाचार को खत्म कर देंगे, लेकिन असल में हुआ क्या? आपने भ्रष्टाचार की ऐसी पटकथा लिख दी कि उसके चपेट में आपके कई नेता आ गए। आपके वकील कोर्ट में जाकर कह रहे हैं कि हमारे लोग बेकसूर हैं, लेकिन कोर्ट को लग रहा है कि भ्रष्टाचार तो हुआ है। और अब कोर्ट से आम आदमी पार्टी को डबल झटका लगा है। क्या है खबर और कैसे आपको लगा है बड़ा झटका, बताते हैं इस रिपोर्ट में। आप नेता Sanjay Singh और Manish Sisodia की रिमांड फिर से बढ़ गई है। दिल्ली के कथित शराब घोटाले मामले में आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh और Manish Sisodia को एक बार फिर झटका लगा है। दोनों ही नेताओं को अदालत ने 20 जनवरी तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। आम आदमी पार्टी के संस्थापक सदस्य Sanjay Singh और Manish Sisodia को दिल्ली के कथित शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में परिवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था। Manish Sisodia को पिछले साल फरवरी में गिरफ्तार किया गया था, जबकि Sanjay Singh को इसी केस में केंद्रीय जांच एजेंसी ने 4 अक्टूबर को उनके घर पर छापेमारी के बाद गिरफ्तार कर लिया था। दिल्ली की राउज एवेन्यू अदालत ने एक बार फिर दोनों नेताओं की न्यायिक हिरासत की अवधि 10 दिन के लिए बढ़ा दी। Sanjay Singh और Manish Sisodia की न्यायिक हिरासत को कोर्ट ने 20 जनवरी तक बढ़ा दिया है। दोस्तों, समझने वाली बात यह है कि अदालत आखिर विश्वास क्यों नहीं कर पा रही कि Sanjay Singh और सिसोदिया निर्दोष हैं, या सच में इन दोनों नेताओं ने दाल में कुछ काला किया है। Kejriwal तो कह रहे हैं कि शराब घोटाला हुआ ही नहीं है, लेकिन सवाल है कि Manish Sisodia और Sanjay Singh को कोर्ट से जमानत क्यों नहीं मिल रही है।
आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal को लेकर ऐसी बात बाहर आई है जिससे सब हैरान हैं। इस खुलासे के बाद Kejriwal के लिए बोलना मुश्किल हो गया है।
अरविंद Kejriwal आए तो थे दिल्ली वालों की गरीबी दूर करने और उन्हें गुर्बत से निकालने, लेकिन देखते ही देखते उन्होंने खुद ही गुर्बत का गहना पहन लिया है। Kejriwal जब राजनीति में आए थे तो कहते थे कि हमें मौका दो, हम आपके जीवन को बदल देंगे, लेकिन हकीकत में हुआ ये कि Kejriwal और उनके नेता खुद का ही जीवन बदलने में लग गए। साथियों, आपको बता दें कि दिल्ली की एक बहुत बड़ी आबादी आज भी कच्ची कॉलोनी में रहने को मजबूर ऐसे जगहों पर रह रही है जहां पीने का पानी पाइपों से नहीं पहुंच पाता है। कई तो जगह ऐसी हैं कि लाइट के बिल भी बहुत महंगे हैं। कोई कूड़े के खत्ते के बगल में है तो कोई यमुना के किनारे। कई हजार लोग दिल्ली के कच्ची व्यवस्था में रहने को मजबूर हैं। लेकिन लोगों का आज और कल बदलने आए Kejriwal साहब ने अपना चांदनी महल बनवा लिया है। करोड़ों का घर देश के उस नेता ने बनवा लिया है अपने लिए, जो कहता था कि हमें तीन से चार कमरों के घर से ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, लेकिन सत्ता का ऐसा नशा हुआ कि वो सब भूल गए। Kejriwal साहब ने जो चांदनी महल अपने लिए बनवाया है, उसको लेकर जो खुलासा हुआ है उससे दिल्ली वाले हक्के बक्के रह गए हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal के सरकारी आवास पर कथित भारी भरकम खर्च को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने नया दावा किया है। भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री के सरकारी आवास में सिर्फ सिविल वर्क पर उनतीस करोड़ रुपए से अधिक खर्च किए गए हैं। BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने दावा किया है कि सूचना के अधिकार के तहत ये जानकारी सामने आई है। BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर दावा किया कि दिल्ली सरकार ने खुद आरटीआई में बताया है कि सिविल वर्क्स पर उनतीस करोड़ से ज़्यादा खर्च किए गए। उन्होंने लिखा है कि सबूत है कि अरविंद Kejriwal दिल्ली के विकास की कीमत पर अपना व्यक्तिगत विकास चाहते हैं। दिल्ली सरकार से मिला आरटीआई का जवाब दिखाता है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के आवास में केवल सिविल वर्क्स पर उनतीस करोड़ छप्पन लाख पैंतीस हजार चौहत्तर रुपये खर्च किए गए। संबित पात्रा ने आरटीआई का जो पेपर साझा किया है उसके मुताबिक दिल्ली सरकार ने ये उनतीस दिसंबर 2023 को जवाब दिया है। आवेदन महाराष्ट्र के अमरावती के रहने वाले वासुदेव बोस ने दायर किया था। इसमें 31 मार्च 2015 से 27 दिसंबर 2022 के बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री के सरकारी आवास में सिविल, प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिकल, सीवेज और कारपेंट्री वर्क्स पर हुए खर्च का ब्यौरा मांगा गया था। साथ ही उन ठेकेदारों की भी सूची मांगी गई थी जिनसे ये काम कराए गए। तो देखा आपने कैसे शीश महल को लेकर Kejriwal घिर गए हैं। Kejriwal को समझना होगा कि जिस तरह से वो दिल्ली वालों के साथ धोखा कर रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि दिल्ली की जनता ही कहीं उनके साथ गेम ना कर दे।
BJP ने इंडी अलायंस की नाक में नकेल कसने के लिए नया रास्ता निकाल लिया है। दोस्तों, कहा जाता है कि जिस दल ने चुनावों में यूपी और बिहार पर राजनीतिक बढ़त बना ली, समझिए उसने लगभग केंद्र की सत्ता पर अपना कब्जा कर लिया है। BJP ये बात जानती है, यूपी को BJP का मजबूत किला बनाने के बाद अब भगवा दल की तैयारी बिहार फतेह की है, जिसके लिए उसने ऐसे वोट बैंक को चुना है जिसके लिए बिहार के राजनीतिक हलके में कहा जाता है कि ये जाति जिसके पाले में गई उसकी जीत लगभग तय है। हम बात कर रहे हैं बिहार के अहीर या यादव समाज के, जिसकी आबादी बिहार में लगभग चौदह दशमलव दो छः फीसदी है, जिसके दम पर लालू यादव बिहार के किंग बनते आए। BJP के साथ बिहार का राजपूत, ब्राह्मण, भूमिहार और ओबीसी समाज के ज़्यादातर लोग तो पहले से ही हैं, और अगर यादव समाज भी BJP के साथ जुड़ा तो लगभग बिहार में भी BJP की जीत पक्की हो जाएगी और यूपी की तरह बिहार भी BJP का गढ़ बन जाएगा और बिहार से जाति की राजनीति का सुपड़ा साफ हो जाएगा और Modi के विकास की बुलेट ट्रेन दौड़ेगी। ऐसे में BJP ने लालू यादव की यादव वोट बैंक में सेंध लगाने की तैयारी कर ली है। दरअसल BJP ने बिहार में Loksabha चुनाव से पहले लालू यादव और तेजस्वी यादव की आरजेडी के वोटरों में सेंधमारी की तैयारी कर ली है। इसके लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Mohan Yadav को मैदान में उतारा है। पटना में Mohan Yadav के भव्य स्वागत के साथ 18 जनवरी को कृष्ण भक्तों के साथ सभा आयोजित की जाएगी। BJP ने पिछले महीने हुए विधानसभा चुनाव के बाद Mohan Yadav को एमपी का मुख्यमंत्री बनाया था। अब उनके जरिए बिहार के यादव वोटरों को साधने की तैयारी की जा रही है। जानकारी के मुताबिक पटना में 18 जनवरी को Mohan Yadav का सम्मान समारोह आयोजित किया जाएगा। पटना एयरपोर्ट पर एमपी के मुख्यमंत्री का BJP के नेता भव्य स्वागत करेंगे। प्रदेश पार्टी संगठन इसकी तैयारियों में जुट गया है। इसके बाद वो सीधे श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल जाएंगे। यहां श्री कृष्ण चेतना मंच द्वारा सीएम Mohan Yadav को सम्मानित किया जाएगा। उनके सम्मान समारोह में यादव समाज के कई बड़े नेता, रिटायर्ड अधिकारी और जज को बुलाया जा रहा है। इस कार्यक्रम के बाद Mohan Yadav पटना स्थित प्रदेश BJP दफ्तर जाएंगे। उनका इस्कॉन मंदिर में दर्शन करने का भी कार्यक्रम है। बता दें कि बिहार में यादवों को लालू की पार्टी आरजेडी का कोर वोटर माना जाता है। पिछले साल बिहार में हुई जाति गणना के आंकड़ों के मुताबिक यादवों की संख्या राज्य में सबसे ज्यादा चौदह दशमलव दो छह फीसदी है। ये वोटर किसी भी चुनाव में प्रभावशाली फैक्टर माने जाते हैं। आगामी Loksabha चुनाव से पहले BJP आरजेडी के कोर वोट बैंक में सेंधमारी की तैयारी में जुटी है। Mohan Yadav को एमपी का मुख्यमंत्री बनाया जाना भी इसी रणनीति का हिस्सा है। अब इस रणनीति को भुनाने के लिए सीएम Mohan Yadav की पटना में सभा कराई जा रही है। BJP ने जैसी रणनीति तैयार की है, उसके बाद इंडी गठबंधन की नींद जरूर उड़ गई होगी और सबसे ज्यादा चिंता लालू फैमिली की बढ़ गई होगी।
Congress के नेता भी अब खुलेआम PM Modi की तारीफ करने लगे हैं। वो भी अब कह रहे हैं कि Congress में ऐसा कोई नहीं जो PM Modi का मुकाबला कर सके, जिसको सुनकर Congress के शीर्ष नेतृत्व को बड़ी मिर्ची लग गई है। दोस्तों, सच बात तो ये ही है कि इसको जो सुनता है उसे मिर्ची लग जाती ही है, फिर चाहे जो भी हो। Congress के नेताओं को ये बात अच्छी तरह पता है कि PM Modi के सामने हम जिन Rahul Gandhi को प्रोजेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका दूर दूर तक PM Modi से कोई मुकाबला नहीं। Congress के नेता ये बात अच्छे से जानते हैं कि Rahul Gandhi Congress के वो फुके हुए कारतूस हैं जो अब फायर भी नहीं हो सकते, लेकिन Congress के नेता हैं कि इस बात को स्वीकारने के लिए तैयार नहीं। लेकिन कुछ नेता सच बोलने की हिम्मत करते हैं तो पार्टी उन पर भड़क जाती है और स्वामी के खिलाफ ऐसा कैसे बोल सकते हैं ये कहने लगती है, क्योंकि वो एक खास परिवार के युवराज हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Rahul Gandhi की और आखिर कौन है वो नेता जिसने पार्टी के भीतर रहकर राहुल को उनकी जगह दिखा दी। पीएम Narendra Modi का कोई मुकाबला नहीं, ऐसा बोलना Congress नेता कार्ति चिदम्बरम को भारी पड़ गया। पार्टी ने उन्हें नोटिस जारी कर जवाब मांगा। पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम के बेटे ने एक क्षेत्रीय चैनल से बातचीत में कहा था कि पीएम Narendra Modi का कोई मुकाबला नहीं। आज की प्रोपेगेंडा मशीन को देखते हुए तो लगता है कि पीएम Narendra Modi का कोई मुकाबला नहीं है। ये बात उन्होंने उस सवाल के जवाब में कही थी जिसमें Modi के मुकाबले खड़गे को पीएम फेस घोषित करने के लिए पूछा गया था। इस पर कार्ति ने कहा कि पीएम Narendra Modi का कोई मुकाबला नहीं है। Congress नेतृत्व का मानना है कि इस तरह का बयान Loksabha चुनाव से पहले Congress का भाजपा के मुकाबले कमजोर दिखाने जैसा है। यही नहीं, कार्ति के लिए मुश्किल इसलिए भी खड़ी हो गई है क्योंकि उन्होंने Rahul Gandhi को लेकर भी ऐसी टिप्पणी की। उन्होंने जब पूछा गया कि क्या Rahul Gandhi का पीएम Narendra Modi से मुकाबला हो सकता है, तो उन्होंने कहा था कि ये भी मुश्किल होगा। कार्ति चिदम्बरम ने कहा था कि एक के बराबर दूसरे को रखें और प्रोपेगेंडा मशीन पर विचार करें तो पीएम Narendra Modi को स्वाभाविक रूप से बढ़त दिखती है, उनका मुकाबला मुश्किल होगा। कार्ति चिदम्बरम के इन्हीं बयानों से Congress को मिर्ची लग गई। यही नहीं, नोटिस में कार्ति चिदम्बरम की ओर से लगातार ईवीएम का समर्थन किए जाने को लेकर भी जवाब मांगा गया। दरअसल पार्टी के नेता और प्रवक्ता कई मंचों से ईवीएम पर सवाल उठा चुके हैं। चुनाव आयोग को भी इस संबंध में खत लिखकर मुलाकात के लिए समय मांगा गया है। ऐसे में कार्ति चिदम्बरम की ओर से ईवीएम को क्लीन चिट दिए जाने पर भी पार्टी को आपत्ति है। पार्टी ने इसे लेकर विस्तार से उनके स्टैंड पर जवाब मांगा है। दोस्तों, अभी हाल ही में Rahul Gandhi ने Congress के स्थापना दिवस के मौके पर कहा था कि BJP में सच बोलने वालों को दबाया जाता है। शायद Rahul Gandhi अपनी पार्टी के भीतर झांकना भूल गए कि उनकी पार्टी में सच बोलने वालों की क्या हालत की जाती है। दोस्तों, राम इस देश में एक ऐसा नाम जो नाम आपको समर्पण सिखाता है, दूसरों को अपना बनाना सिखाता है, आपको सिखाता है कि प्रेम कैसे करना है, दूसरों की खुशियों में खुद कैसे निस्वार्थ भाव से समर्पित होना है। राम का मतलब ही है अहंकार, त्याग, धर्म की बेड़ियां तोड़कर शून्य हो जाना। ऐसा ही नजारा ही लखनऊ में भी देखने को मिलेगा। यूपी में राम सिर्फ अयोध्या में नहीं आ रहे, राम तो पूरे यूपी और भारत में आ रहे हैं। बाईस जनवरी को राम का फिर से अपने महल में राज तिलक होने जा रहा है।
अवध नगरी राम के आगमन पर निहाल होगी। महिलाएं सोहर गा रही होंगी, शहनाई बज रही होगी और राम एक बार फिर अपने घर में स्थापित हो रहे होंगे। पूरा देश राममय है और इन सब के बीच एक खूबसूरत सी तस्वीर देखने को मिली। फिर से देश में गंगा जमुनी भाईचारे की तस्वीर देखने को मिली है। राम सिर्फ हिंदुओं में ही आराध्य नहीं है, उनमें आस्था तो देश के अल्पसंख्यक समुदाय की भी है, क्योंकि राम तो जीवन जीने का तरीका है। और ऐसे में राम के आने पर यूपी के मुसलमानों ने एक ऐसा फैसला लिया है जिससे मुसलमानों पर राजनीति करने वाले ओवैसी और देश के दूसरे विपक्षी नेताओं को जो जोर का झटका धीरे से लगा है। प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियां जोरों से चल रही हैं। 22 जनवरी को होने वाली प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए राम मंदिर ट्रस्ट और सरकार अपने अपने स्तर से तैयारियों को अमली जामा में पहनाने में लगी है। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए ट्रस्ट की ओर से प्रधानमंत्री Narendra Modi समेत देश के जाने माने नेताओं को न्योता भेजा गया है। वहीं सद्भावना बनाए रखने के लिए लखनऊ में मीट की दुकानें बंद रखने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए संगठन ने यूपी के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक को पत्र लिखकर जानकारी दी। ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश ने गठबंधन ने उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक को एक पत्र लिखा। पत्र में कहा गया है कि सभी लोग अवधवासी हैं। अवध क्षेत्र अयोध्या राम मंदिर में श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा में सद्भावना बनाए रखते हुए सर्वसम्मति से निर्णय किया है कि 22 जनवरी को बिल्लौचपुरा, सदर कैंट, फतेहपुर, इसके अलावा लाटूश रोड लखनऊ के सभी मीट व्यवसाय अपना कारोबार बंद रखेंगे। ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश के राष्ट्रीय सचिव शहाबुद्दीन कुरैशी ने बताया कि अवध गंगा जमुनी तहजीब के लिए जाना जाता है। आपस में भाईचारा बनाए रखने के लिए इसको लेकर मांस की दुकानें बंद रखने का निर्णय लिया गया है। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के दिन लखनऊ में मीट की दुकान बंद रखने का निर्णय लिया गया है। इसको लेकर उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक से मुलाकात की गई है। राष्ट्रीय सचिव शहाबुद्दीन कुरैशी ने कहा कि अभी सिर्फ लखनऊ के लिए यह निर्णय लिया गया है। प्रदेश भर में मीट की दुकानें बंद रखने के लिए बैठक होनी है। बैठक के बाद बंद रखने का फैसला 2-3 दिन के अंदर लिया जा सकता है। इसके लिए ही उन्होंने बताया कि 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के दिन जिन होटल्स में नॉनवेज बिकता है वो भी बंद रहेंगे। दोस्तों, इस फैसले से विपक्षी तुष्टिकरण की राजनीति को जरूर जोर का झटका लगेगा, क्योंकि राम के बयार में सिर्फ हिंदू ही नहीं, देश का अल्पसंख्यक समुदाय भी अपना योगदान दे रहा है। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने 22 जनवरी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को राष्ट्रीय उत्सव का नाम दिया है। ऐसे में इस दिन यूपी में शराब की दुकानें समेत कई जगहों पर मीट की दुकानें भी बंद रहेंगी। इसके अलावा सभी स्कूल कॉलेजों को आदेश दिया गया है कि वो 22 जनवरी 2024 को छुट्टी घोषित करें।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।